Watermelon train ride. बहुत समय पहले एक जंगल था, जहाँ पर शाकाहारी जानवर साथ में मिलजुल कर रहा करते थे। एक दिन एक गाय किसी कारण घबराई कांप रही थी। उसे ऐसे घबराते हुए उसके साथी हाथी और घोड़े ने देखा और उसके पास गए।
ओए, हम सब वहाँ साथ में गप्पे शप्पे लड़ा रहे हैं और तुम हो कि यहाँ अकेली गुमसुम सी बैठी हो। अरे रे, तुम ऐसे क्यों कांप रही हो? हुआ क्या है? वो वो हमारा इस तरह साथ में खेलना शायद यही आखिरी बार है।
क्या कह रही हो? हमारा इस तरह मज़े में खेलना आखिरी बार होगा। <laughs> चलो चलकर वहाँ उन सबके कहो ताकि हम सब साथ में हंस लें। <laughs>
हे भगवान, इन सबको मेरी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा। अब मैं इन्हें कैसे बचाऊं? आप ही मेरी मदद कर दो। ठीक है ठीक है, उदास मत हो, ठीक से बताओ आखिर बात क्या है? आज मुझे शेर राजा के यहाँ से बुलावा आया था। मैंने उनके आदेश का पालन करते हुए वहाँ चली गई। तब वहाँ वहाँ,
हाँ बोलो, घबराओ मत।
तब
पिछले कुछ दिनों से मैंने तुम पर नजर नहीं रखी, जिस वजह से तुम शाकाहारी जानवरों की संख्या बढ़ गई है। अब मुझे तुम पर आस जाग गई है। तुम जानते हो आज मैं तुम्हें क्यों जिंदा जाने दे रहा हूँ? ताकि तुम जाकर अपने साथी जानवरों को ये समाचार पहुँचा सको कि अब मैं तुम सबको हर दिन एक एक कर खाना चाहता हूँ। भला इसी में होगा कि तुम सब अपने आप मेरे पास आया करो, वरना तुम तो मुझे जानते हो ना, मुझे बेकार में सबका एक साथ शिकार करना पड़ेगा। हाँ, समझ गई ना? अब जाओ और सबको ये बात समझाओ, कौन किस दिन मेरे पास आना चाहेगा, तय करने के लिए कह दो।
क्या? अब क्या होगा? उन बेचारे साथियों को ये बात पता भी नहीं। देखो कैसे बेफिक्र होकर मज़े कर रहे हैं।
किसी को ये बात बताने की जरूरत नहीं, वरना सब घबरा जाएँगे।
पर हम शेर राजा की बात नहीं मानेंगे तो वो छोड़ेंगे नहीं हमें। जब ये तीनों ये बात कर रहे थे तब बंदर, भालू, गधा और हिरन उनके पास आते हैं।
क्या बात है, लगता है यहाँ कुछ गुप्त बातें हो रही है।
ऐसे कोई बात नहीं है।
क्या हुआ, हमें बताओगे?
ओ, ओ, ओ शेर राजा
मैं कह तो रहा हूँ कि कुछ नहीं हुआ है। अब आप सब जाकर खेल लो।
मुझे मुझे तुम्हारी बातों पर शक हो रहा है। तुम हमसे कुछ छुपा रहे हो।
हाँ सच में ये सब हमसे कुछ ज़रूरी बात छुपा रहे हैं, वरना गाय इस तरह घबराकर काँप नहीं रही होती।
कह तो दिया कि कुछ नहीं हुआ है और मैं किसी डर से कांप नहीं रही। मुझे आज ठंड सी लग रही है, बस।
ठीक है, अगर तुम्हें बताना नहीं तो ऐसा ही सही। आज तक मैं इस भ्रम में था कि सब साथ में सच्चाई से रहते हैं, पर यहाँ कोई भी ईमानदारी से दोस्ती नहीं निभा रहा।
सही कहा। अब अपनी दोस्ती का कोई मतलब नहीं रहा। अब साथ में रह पाना आसान नहीं है। जल्दबाजी मत करो दोस्त।
तो और क्या करे? तुम्हारे चेहरे ताकते रहे। अब मुझे अच्छा नहीं लग रहा। जहाँ ईमानदारी नहीं वहाँ भालू नहीं रह सकता। मैं यहाँ से जा रहा हूँ।
हमारा भी यही फैसला है। गुड बाय।
हमारा भी यही फैसला है। गुड बाय। ऐसा कहकर वे भालू के साथ चले जाते हैं।
मैं उन तीनों की तरह नहीं गया। भले तुम्हारी दोस्ती में सच्चाई ना हो, पर मेरी तो है। मुझे अगर बताओगे क्या हुआ है तो मैं तुम्हारी मदद करने की कोशिश करूँगा, और नहीं तो भगवान से प्रार्थना ही करूँगा।
गाय ने बंदर को सारी बात बता दी। बात पता चलने पर बंदर
<laughs>
ऐसे ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। ये देख घोड़ा।
बेचारा लगता है खबर सुनकर पगला गया है।
बस भी करो। तो यही वो बात थी जिसे तुम सबने हमसे छिपाने की कोशिश में तीन दोस्तों को खो दिया।
आप सबको पता चला तो घबरा जाओगे, ऐसा सोचकर मैंने ही बताने से मना किया था।
बहुत अच्छा किया। तुम्हारा शरीर तो बढ़ गया है, पर दिमाग रहने दो। अब तुम्हें गुस्सा आ गया तो एक नई मुसीबत खड़ी हो जाएगी। भला अपने पैर पे कुल्हाड़ी क्यों मारना? ठीक है ठीक है, तुम सब निश्चिंत हो जाओ और ये सब मुझ पर छोड़ दो।
ऐसा कहकर बंदर ने सबको वापस भेज दिया। अगले दिन शेर किसी एक जानवर के आस में राह देख रहा था। बड़ी देर बाद भी जब कोई न आया तो गुस्से से लाल हुआ शेर शाकाहारी जानवर के इलाके आया। सच्चाई से अनजान भालू, गधा और हिरण शेर को देख,
शेर राजा आप यहाँ?
शेर राजा आप यहाँ?
कहाँ है वो गाय? क्या उसने तुम्हें कुछ नहीं बताया?
इतने में गाय वहाँ आई और कहा कि उसने किसी से कुछ नहीं कहा। शेर ये सुन गुस्से से गाय पर झपट जाता है। इतने में बंदर कहीं से वाटरमेलन ट्रेन लिए सभी जानवरों को एक एक कर उसमें बिठाते हुए शेर को पार कर गाय को भी ट्रेन में बिठा ले जाता है। वाटरमेलन ट्रेन शेर से बचकर पूरे जंगल में घूमने लगा। शेर उस वाटरमेलन ट्रेन का पीछा करते करते थक हार कर
रुक जाओ रुक जाओ, मैं तुम्हारे पीछे और नहीं भाग सकता।
आज तो क्या तुम हमें कभी भी पकड़ नहीं पाओगे, क्योंकि हम सब इस जंगल को छोड़ दूसरे जंगल जा रहे हैं। याहू!
ऐसा कहते हुए वे सब ट्रेन में बैठे और चले जाते हैं। बाकी जानवर उनकी जान शेर से बचाने के लिए बंदर को धन्यवाद प्रकट करते हैं।